Hello guys, welcome back to reignsyard. तो Summerslam सिर्फ कुछ ही दिन दूर है और इस वीडियो में आज हम करने वाले हैं my winners prediction for SummerSlam 2021। तो वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो बात करते हैं सबसे पहले मैच की, जो कि होगा स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए Sasha Banks versus Bianca Belair के बीच। तो इस मैच में मेरी प्रिडिक्शन रहने वाली है कि साशा बैंक्स जीत जाएंगी स्मैकडाउन वुमेन्स टाइटल। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच की, जो कि होगा यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के लिए the Celtic Warrior Sheamus versus Damian Priest के बीच। तो इस मैच में मेरी प्रिडिक्शन रहने वाली है कि शीमस रिटेन कर लेंगे अपने टाइटल को। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच की, जो कि होगा स्मैकडाउन टैग टीम चैंपियनशिप के लिए the Usos versus the Mysterios के बीच। तो इस मैच में भी मेरी प्रिडिक्शन रहने वाली है कि the Usos retain कर लेंगे अपने टाइटल्स को। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच की, जो कि होगा रो वुमेन्स चैंपियनशिप के लिए Rhea Ripley versus Charlotte Flair versus Nikki Cross के बीच। तो इस मैच में शार्लेट फ्लेयर और निकी क्रॉस के ज़्यादा चांसेस हैं इस मैच को जीतने के, लेकिन मेरे को एक पिक करना है तो मैं पिक करूंगा निकी क्रॉस को कि वो रिटेन कर लेंगे अपनी टाइटल को। और चांसेस हैं कि Summerslam में हमें इस मैच के बाद देखने को मिल सकता है Becky Lynch का रिटर्न, और Becky Lynch return करके चैलेंज कर सकती हैं इस ट्रिपल थ्रेट मैच के विनर को for the Raw women's title. अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होगा the rated R superstar Edge versus the Messiah Seth Rollins के बीच। इस मैच में मेरी प्रेडिक्शन है कि एज हरा देंगे सेथ रॉलिंस को। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होगा Eva Marie versus Alexa Bliss के बीच। तो इस मैच में मेरी प्रिडिक्शन रहने वाली है कि एलेक्सा ब्लिस हरा देंगी एवा मरी को। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होगा W W E Raw tag team championship R K Bro versus AJ Styles and Omos. तो एजे स्टाइल्स और ओमोस को ये टाइटल होल्ड करते हुए काफ़ी टाइम हो चुका है और मेरे को लग रहा है कि Summerslam में आर के ब्रो यानी कि Randy Orton and Matt Riddle जीत जाएंगे Raw tag team championship. So my prediction for this match is R K Bro. अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होगा जिंदर महल वर्सेस ड्रू मैकिंटायर के बीच। तो इस मैच में मेरी प्रेडिक्शन रहने वाली है कि जिंदर महल हरा देंगे ड्रू मैकिंटायर को। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट मैच की, जो कि होगा for the W W E championship Bobby Lashley versus the Bill Goldberg के बीच। अब हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट एंड फाइनल मैच के बारे में, जो कि पॉसिबली होगा main event Roman Reigns versus the Cenation leader John Cena for the universal championship. इस मैच की बात करें तो इसमें the Usos का इंटरफेरेंस होना कंफर्म है और साथ ही साथ हो सकता है Rey Mysterio and Dominik Mysterio भी हमें देखने को मिले।
और इस मैच में mister Money in the Bank Big E का भी रोल हमें देखने को मिल सकता है। हो सकता है बिग ई अपना कैश इन कर लें या फिर हो सकता है खाली टीज़ करें। एट द एंड ये मैच बहुत ज़्यादा एंटरटेनिंग होने वाला है। और अगर इस मैच के रिजल्ट की बात करें तो मैं इसमें पिक करूंगा the tribal chief Roman Reigns को कि वो अपना टाइटल रिटेन कर लेंगे और हरा देंगे John Cena को। सो गाइज़, ये थी my winners prediction for SummerSlam 2021। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नए हो तो Subscribe करो, वो जो लाल वाला बटन दिख रहा है उसको ग्रे कर दो और Instagram पे फॉलो करो for more W W E updates and W W E custom designs. Link is in description. I will see you guys in my next video.